दोस्तो जास्मिन भसीन का बिग बॉस के घर में जाना और सौ दिन से जादा वक्त के बाद उनका इविक्टो जाना इस बीच जास्मिन भसीन को कई लोगों का बहुत जादा प्यार मिला और कई लोग ऐसे भी थे जो ने बिलकुल भी पसंद नहीं करते थे लेकिन इस बीच जास्मिन बसीन कहीं रुखी नहीं वो आगे बढ़ती गई और लोगों का प्यार पाती गई लेकिन इस बीच शारदुल पंडित ने जास्मिन बसीन को लेकर कह दिया है कुछ ऐसा कि आपको भी जानकर बहुत जादा हैरानी होगी आप जानते हैं कि शारदूल पंडित जास्मिन बसीन के बहुत जादा अच्छे फ्रेंड बन गए थे बिग बॉस के घर में यही वज़ा है कि बिग बॉस के घर से विक्ट होने के बाद जास्मिन बसीन जब घर से बाहर आई तो उनोंने सबसे पहले मुलाकात की शारदूल पंडित के साथ इन दोनों की कई फूटोज और वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुई जिसमें ये दोनों हैंग आउट करते हुए नज़र आए जियां दोस्तो जास्मिन शारदूल पंडित को अपना बहुत अच्छा दोस्त मानती है यही वज़ा है कि घर से बाहर आने के बाद दोनों ने शारदूल से मुलाकात की इसके साथ ही आगी की दोस्ती के लिए भी बहुत सारे वादे किये गए कि दोनों हमेशा ऐसे ही दोस रहेंगे इस बीच शारदूल पंडित ने बहुत ही शौकिंग सा स्टीप्मेंट दिया है जास्मिन भसीन को लेकर जिया दोस्तो शारदूल पंडित ने बताया है कि जब वो बिग बॉस के घर में थे तो जास्मिन भसीन के लिए वो अट्राक्ट हो गए थे जिया दोस्तो तो ही उन्हें बहुत जादा पसंद थी लेकिन सबसे जादा जोने पसंद थी वो थी जैस्मिन भसीन लेकिन वो पहले से ही अलिगौनी की हो चुकी थी इस वज़ा से उन्होंने उनकी तरफ उस तरीके से हाथ नहीं बढ़ाया और पवित्र अलोरीडी एजास्त के बारे में खुलासा करी चुकी थी कि वह जास को कितना जादा पसंद करती है और रूबीना के बारे में तो आप सब जानती है कि अब इनफ शुकला की पतनी है रूबीना लेकिन इस बीच शादूर पंडित का सपना टूट गया जब उन्हें पता चला कि जास्मीन तो अली गौनी को बह बहुत जादा पसंद करते थे वो आपको भी होई नहरानी जियां दोस्तों ये बंदा है ही ऐसा जहां जो मन होता है वो बोल देता है जहां इनका जैसा मन करता है वही अपना इस तरीकी का स्टेटमेंट वो देते रहते हैं इस बार शादूर पंडित ने खुलासा किया है क कि वो जैस्मिन बसीन को बहुत जादा पसंद करते थे